हेलो दोस्तों, RPSC Guidance चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा video RVUNL junior assistant commercial assistant की एक्सपेक्टेड कट ऑफ पर होने वाला है। इस ये जो वीडियो में हमने कट ऑफ बताई गई है, ये पिछले साल की कट ऑफ और विभिन्न जो मतलब विद्यार्थियों ने ये उनके अनुभव हैं उसके हिसाब से हम बता रहे हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इस बार जनरल कैटेगरी के अंदर ओपन कंपटीशन की पोस्ट जो है वो 200 ही है। मतलब कि जनरल कैटेगरी में जो ओपन कंपटीशन की पोस्ट है वो 200 है, बाकी दूसरी कैटेगरी कुल पद जो है वो हमारे नॉन टीएसपी के अंदर सात सौ अड़सठ है। आपको पता ही होगा, आगे इसके बारे में हम और चर्चा करेंगे। टाइपिंग टेस्ट के लिए श्रेणीवार तीन गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि तीन गुना अभ्यर्थियों को टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो 920 पोस्ट है तो उस हर श्रेणी के हिसाब से तीन गुना उसके अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। और अगर किसी के मार्क्स मार्क्स जो हैं लास्ट में के पोस्ट में अगर सेम है तो उन सभी को बुलाया जाएगा जिनके वो सेम मार्क्स है। फिर इसके बाद में कि इस बार जो एक्स सर्विसमैन और विधवा और पीएच का जो बैकलॉग है वो भी बहुत सारा है। मतलब कि जो पिछली बार जो मतलब कि बचे हुए पद रह गए थे तो उनका बैकलॉग जो है वो भी इस बार ऐड होगा इस भर्ती के अंदर। उसके बारे में आगे हम चर्चा करने वाले हैं। और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए थर्टी परसेंट है और अदर कैटेगरीज जो बाकी की कैटेगरीज है उनके लिए ट्वेंटी परसेंट है। टोटल मार्क्स हमारे किस हिसाब से ऐड होंगे तो फोर्टी परसेंट हमारे सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एग्ज़ाम जो हुआ था हमारा अभी थोड़े दिन पहले उसके ऐड होंगे और सिक्सटी परसेंट जो है हमारा अब जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उसके होंगे। और RVUNL में इस बार श्रेणीवार कुल कितने पद हैं उसके बारे में आपको एक बार बता देता हूँ। इसके लिए मैंने एक अलग से भी वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप चैनल पर जाकर सर्च करके भी देख सकते हैं। एक बार मैं आपको मोटा मोटा इसका आइडिया दे देता हूँ। दोस्तों, टोटल जो नॉन टीएसपी के लिए पोस्ट है वो सात सौ अड़सठ है। जनरल के अंदर इसके लिए दो सौ चार पोस्ट है, ओबीसी के लिए एक सौ चौदह, एमबीसी के लिए ट्वेंटी एट, एससी के लिए एटी फाइव, एसटी के लिए सिक्सटी फोर, ईडब्ल्यूएस के लिए फिफ्टी फाइव, पीडब्ल्यूडी के लिए थर्टी एट। इन सर्विसमैन जो निगम में कार्यरत कर्मचारी हैं उनके लिए बावन पद हैं और स्पोर्ट्समैन कैटेगरी के लिए तेरह पद हैं, एक्स सर्विसमैन के लिए दो सौ अठारह पद है। तो आप देख सकते हैं कि सात सौ अड़सठ पोस्ट में से दो सौ अठारह पोस्ट तो एक्स सर्विसमैन के लिए पहले से ही रिजर्व्ड है और स्पोर्ट्समैन के लिए तेरह, इन सर्विसमैन के लिए बावन, फिर उसके बाद में P D P W D के लिए थर्टी एट। तो जो जनरल ओपन कंपटीशन की पोस्ट है वो बहुत ही कम है, दो सौ चौदह पोस्ट ही है। और आवेदन जो है इसके लिए डेढ़ लाख आए थे। पिछली बार ये भर्ती जो है दोस्तों वो प्रत्येक विभाग में अलग अलग हुई थी, इसलिए कट ऑफ भी सभी में अलग गई थी। और उन सभी अगर विद्युत कंपनियों की सामान्य की कट ऑफ जो है उसका औसत निकाला हमने तो वो 120 प्लस ही रही थी। आप लोग कहेंगे कि पिछली बार पद भी ज़्यादा रहे थे और वो पेपर का लेवल, तो दोस्तों इस बार जो है आवेदन भी उस हिसाब से ज़्यादा है और इस बार जो है कंपटीशन भी ज़्यादा है, क्योंकि इस बार मतलब कोरोना के बाद में वैकेंसी हुई है। और भर्ती के अंदर इस बार कुल आवेदन जो है वो डेढ़ लाख हुए हैं और औसत उपस्थिति सिक्सटी परसेंट से ऊपर ही रही है।
और आप में से बहुत सारे साथी ये बोलेंगे कि पेपर बहुत कठिन आया था, परंतु आपको बता दें कि राजस्थान जीके के अलावा बाकी के जो टॉपिक्स थे, जैसे कि रीजनिंग, मैथ्स, हिंदी, इंग्लिश या जो भी अन्य टॉपिक्स थे, वो जो वन मार्क्स के थे वो सब इजी टू मॉडरेट लेवल के थे। और कंपटीशन जो था वो ज़्यादातर राजस्थान जीके के अंदर ही आ रहा था, जिसके अंदर भी आधे से ज़्यादा क्वेश्चन तो सॉल्व करने लायक थे, बाकी में थोड़ी मतलब प्रॉब्लम आ रही थी। फिर इस वीडियो के एक्सपेक्टेड कट ऑफ मानकर चलना आप, क्योंकि केवल आकलन है, ऑफिशियल जो कट ऑफ है वो रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद ही पता चलेगी और उस पर भी सबसे पहले वीडियो हम लेकर आएंगे। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें, ताकि हम जब भी वो वीडियो लेकर आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। फिर आपको मैं नेक्स्ट बात बता दूं कि इन सभी बातों को देखते हुए कट ऑफ जो है हमने निम्न प्रकार तैयार की है। नॉन टीएसपी के लिए है, टीएसपी के लिए अलग से वीडियो बनाया जाएगा, आप कमेंट करके बताइएगा तो हम बना देंगे। तो कैटेगरी की बात करें तो कैटेगरी जनरल की जो है कैटे-, कैटेगरी, उसके अंदर एक्सपेक्टेड कट ऑफ 120 प्लस आप मान सकते हैं, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि हॉरिजॉन्टल आरक्षण में 80% सीटें जा रही है, क्योंकि आपने अभी ऊपर सीट्स में देखा ही है कि जनरल की द-, 200 सीटें ही हैं और ज़्यादातर आवेदन जो हैं जनरल कैटेगरी से ही आते हैं, जनरल ओबीसी इन कैटेगरी से। तो 120 प्लस आप मान सकते हैं। ये सिर्फ एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, हम कोई दावा नहीं करते कि यही जाएगी, इसके आसपास रह सकती है। ओबीसी की बात करें तो लगभग जनरल के बराबर 110 से 120 और हो सकता है कि जनरल के बराबर भी जाए, क्योंकि आवेदन जो है वो ओबीसी से अधिक है और ओबीसी की पोस्ट जो है वो जनरल से भी कम है, तो हो सकता है कि दोनों की बराबर भी जाए या ओबीसी की हो सकता है ज़्यादा भी जा सकती है। फिर इसके बाद में अगर हम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में आप 100 प्लस मान सकते हैं। एससी के अंदर 80 से ऊपर मान सकते हैं, 80 से लेकर 100 के बीच में। एसटी के अंदर आप 75 से 90 के बीच मान सकते हैं, एससी से हल्की फुल्की कम मार्क मान सकते हैं आप। एमबीसी के अंदर भी 100 प्लस जाएगी। और एक्स सर्विसमैन की अगर हम बात करें तो 50 प्लस मार्क्स आप मान सकते हैं, पर जैसे कि आपको बताया मैंने कि जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं जनरल के लिए 30% और बाकी कैटेगरीज के लिए 20%, तो एक्स सर्विसमैन अपनी कैटेगरी के हिसाब से क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी सिलेक्शन के पूरे चांस बनते हैं। और विडो के अंदर भी पिछली बार की भर्ती के अंदर भी क्वालिफाइंग मार्क्स वाले को सभी को सेलेक्ट कर लिया था टाइपिंग के लिए, और आगे की आगे भी मतलब जो ज्वाइनिंग के लिए मतलब टाइपिंग के बाद में भी उनको क्वालिफाइंग मार्क्स पे सेलेक्ट कर लिया गया था। और आपने देखा ही कि 218 पोस्ट है, मतलब सबसे ज़्यादा पोस्ट ही एक्स सर्विसमैन की बनती है इस बार इसमें, और उनके अंदर आवेदन भी कम ही आते हैं आप जानते हैं, तो उनके सिलेक्शन के चांस क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी हैं। तो कोई भी अगर, अगर हमारे एक्स सर्विसमैन या विडो कैटेगरी वाला कोई वीडियो को देख रहा है तो वो उनके अगर क्वालिफाइंग मार्क्स आ रहे हैं तो टाइपिंग की तैयारी शुरू कर दीजिए आप लोग। इसके बाद में हम नेक्स्ट बात करें डिवोर्स, डिवोर्स महिला की, तो डिवोर्स महिला की भी 60-70 के लगभग जा सकती है, 70 के आसपास जा सकती है। अगर हम पीडब्ल्यूडी कैटेगरी की बात करें तो पीडब्ल्यूडी के अंदर जो 4 कैटेगरीज है वो आप को मैंने इसके अंदर बता रखी कि L D C P B L blind और लो विजन वाली डीफ और अदर कैटेगरीज। तो जो एल डी कैटेगरी है उनके अंदर तो साठ सत्तर जा सकती है, मतलब एस सी एस टी के ऑलमोस्ट जाती है एल डी की जो मतलब कट ऑफ है। और इसके अलावा जो अदर कैटेगरीज उनमें ज़्यादातर में क्वालिफाइंग मार्क्स जाती है और वो उसका अलग से मतलब आपको जब रिजल्ट आएगा तभी तभी पता चलेगा, क्योंकि सबके अंदर निगम के अंदर हर निगम में हर कंपनी में अलग अलग जो है उसके अंदर पोस्ट दी गई। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कट ऑफ जो है विद्यार्थियों के बताए गए अंक कि उनके कितना कैसा पेपर हुआ, जो विभिन्न पोल्स हैं जो वेबसाइट पर अवेलेबल है, अन्य जो डेटा है यूट्यूब के पोल्स हैं और श्रेणीवार सीटों को, इन सभी को हमने ध्यान में रखकर ही बनाई है। तो ये सिर्फ कट ऑफ जो है ये आकलन है, अभी ऑफिशियल नहीं है, ये ऑफिशियल आएगी तो हम आपको बता देंगे। इसके बाद में दोस्तों अगर हम पीडब्ल्यूडी की कैटेगरी की जो सीट्स हैं वो सभी कैटेगरी में नहीं है, मतलब कि पी पी डब्ल्यू डी में जैसे मैंने आपको ऊपर दिखाया था तो उसके अंदर आप एक बार पास करके आप देख लेना, और आपको मैं इसका पीडीएफ भी telegram channel पर अवेलेबल करा दूंगा जो RPSC Guidance नाम से ही है, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दी जाएगी, तो आप उसे भी जाकर वहाँ देख सकते हैं। और इसके अलावा ये वेबसाइट पर भी आपको विभाग की वेबसाइट पर मिल जाएगा। तो उसके अंदर श्रेणीवार पोस्ट के बारे में मैंने आपको बता रखा है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो पीडब्ल्यूडी की जो कैटेगरी की पोस्ट है वो किस कंपनी में किसी में ज़्यादा है, किसी में सभी कैटेगरीज के लिए नहीं है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि पहली एल डी सी पी और ये सब है, तो एल डी के लिए आपको मतलब कट ऑफ का बता दिया, आप एक बार और पोस्ट के हिसाब से भी देख सकते हैं। और ये भी आपको मैं बता दूं कि एल डी जो कैटेगरी है मतलब पीडब्ल्यूडी की कैटेगरीज है, उसके अंदर जो लोग टाइपिंग नहीं कर सकते हैं, जो फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, उनके लिए टाइपिंग का टेस्ट नहीं लिया जाएगा, उनको औसत अंक दिए जाएंगे। मतलब उनके जितने रिटर्न टेस्ट में सीबीटी के अंदर मार्क्स आ रहे हैं उसी के हिसाब से उनको औसत अंक दे दिए जाएंगे और उसी हिसाब से उनकी कट ऑफ और मेरिट लिस्ट बनेगी। फिर अधिक जानकारी के लिए आप मैं आपको बता दूं RVUNL के ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी देख सकते हैं और टेलीग्राम पे भी अवेलेबल है, वो आपको बता दिया मैंने। दोस्तों ये सिर्फ जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई जा रही है। अगर आप जनरल और ओबीसी कैटेगरी के अंदर आते हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर आते हैं मेल कैटेगरी में, और आपके हंड्रेड प्लस आ रहे हैं तो आप टाइपिंग की तैयारी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों आपके टाइपिंग करने से कोई लॉस तो होगा नहीं, अगर आप किसी और एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो अलग बात है, पर अगर आप एलडीसी या इस टाइप के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या सिर्फ इसी RVUNL के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप टाइपिंग शुरू कर सकते हैं अगर आपके हंड्रेड प्लस आ रहे हैं, क्योंकि टाइपिंग करने से आपका कोई लॉस नहीं होगा, आपका फ़ायदा ही होगा। और दोस्तों आप कमेंट्स में बता सकते हैं कि आपके हिसाब से कट ऑफ कितनी जाने की संभावना है, क्योंकि ये सिर्फ आकलन है। मैं आपको फिर से बता दूं ये कोई ऑफिशियल नहीं है, आप इसके बारे में बिल्कुल भी मतलब ये चिंता ना करें कि इन्होंने इतनी बता दी अब इतनी ही जाएगी, ज़रूरी नहीं है ऐसा, ये आकलन है, आप इसके हिसाब से देख सकते हैं सिर्फ कि हाँ। और अगर आप जनरल ओबीसी के अंदर आते हैं हंड्रेड प्लस आपके आ रहे हैं तो आप टाइपिंग की तैयारी कर सकते हैं, आपको बता दिया है। और श्रेणीवार पोस्ट और टाइपिंग की जो जानकारी है ये मैंने पुराने वीडियोज़ में भी दे दी है, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं एक बार। और दोस्तों आपने यहाँ यहाँ तक वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया गया। और इस वीडियो को आप जितना हो सके अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि ताकि उनको भी इसके बारे में पता चले और अगर वो अभी तक भी उनको कुछ जानकारी नहीं है तो वो उसके बारे में देख सकते हैं। और आगे की जो टाइपिंग की डिटेल्स है, टाइपिंग के बारे में और भी वीडियोस इस चैनल पर आते रहेंगे। यहाँ तक आपने वीडियो देखा उसके लिए फिर से धन्यवाद। Thanks for watching.